Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि neet 2023 में मध्य प्रदेश के government medical college का स्टेट कोटा कट ऑफ क्या था, सेकेंड राउंड का और मॉपअप राउंड का, दोनों ही राउंड की हम बात करेंगे। वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि मॉपअप राउंड में कितनी सीट वेकेंट थी, किस कैटेगरी के लिए और उसका क्या कट ऑफ था। अभी हम स्टार्ट करते हैं कि सेकेंड राउंड का क्या कट ऑफ था, क्योंकि वैकेंसी ज़्यादा होती नहीं है मॉपअप राउंड में। Maximum seat government medical college की स्पेशली सेकेंड राउंड में ही फिल हो जाती है, इसीलिए मैं आप लोगों को सेकेंड राउंड का कट ऑफ बता रही हूँ। अब हम सबसे पहले बात करते हैं एमजीएम मेडिकल कॉलेज। तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 635 मार्क्स जो थे ये कट ऑफ मार्क्स थे और ओबीसी कैटेगरी की सीट वेकेंट नहीं थी, इसीलिए सेकेंड राउंड में ओबीसी कैटेगरी का आपको यहाँ पर कोई भी कॉर्नर नहीं दिखाई दे रहा है कि ओबीसी कैटेगरी की कितने मार्क्स थे। उसके बाद हम बात कर लेते हैं गांधी मेडिकल कॉलेज भोपाल। तो गांधी मेडिकल कॉलेज में आप लोगों को यहाँ पर मार्क्स देखने को मिल जाएंगे और ये कैटेगरी है, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो है ये ओपनिंग रैंक है, ये क्लोजिंग रैंक है। उसी तरह ये ओपनिंग मार्क्स हैं और ये जो है आपकी क्लोजिंग मार्क्स हैं। तो आप देख सकते हैं ये कैटेगरी और ये मार्क्स, ये अनरिजर्व कैटेगरी, बाकी कैटेगरी के लिए आप यहाँ देख सकते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज। तो ये कैटेगरी है और यहाँ पर आपको मार्क्स देखने को मिल जाएंगे कि किस मार्क्स पर कौन सी कैटेगरी की सीट क्लोज़ हुई थी। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 606 मार्क्स पर क्लोज़ हुआ था Netaji Subhash Chandra Bose medical college. OBC category के लिए फाइव नाइन, ओबीसी कैटेगरी के लिए 595। जीएस मतलब government school quota, last time आया था गवर्नमेंट स्कूल कोटा, जो स्टूडेंट सिक्स क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाई किए हैं। एमपी बोर्ड वाले स्टूडेंट, क्योंकि कुछ स्टूडेंट जिन्होंने एमपी बोर्ड से नहीं किया था, केंद्रीय विद्यालय से किया था और ये भी गवर्नमेंट स्कूल हैं, तो इन लोगों ने भी अप्लाई किया था, बट बाद में इन लोगों को आ, इस कोटा से हटा करके नॉर्मली एडमिशन दिया गया था। इसीलिए आप लोगों को ध्यान रखना है कि एमपी बोर्ड के स्टूडेंट होना चाहिए सिक्स से ट्वेल्थ गवर्नमेंट स्कूल में पढ़े हुए। हम बात करते हैं next Gajra Raja medical college Gwalior. तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 606 मार्क्स, ये कैटेगरी है, ये सारे मार्क्स हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं बाकी कैटेगरी के लिए। Shyamshah medical college Rewa, unreserved category के लिए 592 मार्क्स और बाकी कैटेगरी के लिए ये मार्क्स यहाँ पर दिए हुए हैं। बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज सागर, ये सारी कैटेगरी और ये जो मार्क्स हैं आप लोगों को देख लेना है कि किस कैटेगरी में कितने मार्क्स आपको जो थे वो क्लोजिंग मार्क्स थे। अगर आप रैंक देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से रैंक भी देख सकते हैं, ये क्लोजिंग रैंक है सभी कॉलेज की, ये क्लोजिंग रैंक है जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया। ये हम बात कर रहे हैं विदिशा और ये क्लोजिंग मार्क्स हैं, आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 584 मार्क्स। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं रतलाम की। तो रतलाम अनरिजर्व कैटेगरी 577 मार्क्स पर क्लोज़ हुआ था। यहाँ पर आप रैंक देख सकते हैं कि 43835 पर क्लोज़ हुआ था।
दतिया, दतिया में यहाँ पर ये कैटेगरी है और ये मार्क्स हैं, आप देख सकते हैं। सीट वेकेंट जिस कैटेगरी के लिए होगी उसी कैटेगरी का यहाँ पर आप लोगों को दिखाई देगा। अब दतिया के लिए अनरिजर्व कैटेगरी के जो मार्क्स थे वो यहाँ पर दिए हुए हैं। ये अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 566 मार्क्स पर क्लोज हुआ था, बाकी कैटेगरी यहाँ पर है। अब नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं Nand Kumar Singh Chauhan government medical college Khandwa, unreserved category 469 marks, बाकी आप यहाँ से देख सकते हैं OBC category 566 marks. Chhindwara institute of medical science Chhindwara, ये 567 मार्क्स पर क्लोज हुआ था, बाकी आप यहाँ पर देख सकते हैं। श्रीमंत राजमाता विजयश्री शिंदे मेडिकल कॉलेज शिवपुरी, ये जो है 568 मार्क्स पर क्लोज हुआ था। वीडियो बहुत ही ज़्यादा लेंदी हो जाएगा, इसीलिए मैं सभी कॉलेज की सभी कैटेगरी को डिस्क्राइब कर कर नहीं बता रही हूँ। आप वीडियो में देख सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये पीडीएफ अगर आप चाहते हैं तो मेरे Telegram चैनल पर आएँ, एक डिस्कशन ग्रुप है नीट काउंसलिंग के लिए, वहाँ पर मैंने दो दिन पहले ही ये पीडीएफ अपलोड किया है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं शहडोल 564 मार्क्स पर अनरिजर्व कैटेगरी, और उसके बाद सतना जो कि न्यू मेडिकल कॉलेज था वो क्लोज हुआ था 563 मार्क्स पर, बाकी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये सभी मेडिकल कॉलेज के सेकेंड राउंड का कट ऑफ था। अब हम बात कर लेते हैं कि मॉपअप राउंड में कितने कॉलेज में कितनी सीट वेकेंट थी। देखो मॉपअप राउंड का हर बार डिफरेंट रहता है, कभी एक सीट बचती है, कभी दो सीट बचती है, कभी तो सीट ही नहीं बचती। लास्ट ईयर थोड़ी सीट वेकेंट थी लेकिन सभी कैटेगरी के लिए नहीं थी, इसीलिए आपको ज़्यादा रिलाई नहीं करना है इस मार्क्स पर, आपको सेकेंड राउंड के ही मार्क्स पर आप थोड़ा ज़्यादा भरोसा कर सकते हैं। मॉपअप राउंड तो किस्मत का खेल है कि अगर आपके लिए सीट वेकेंट है तो मिल जाएगी, अदरवाइज़ कोई चांस नहीं है government medical college में। लेकिन प्राइवेट प्राइवेट में दूसरा केस है, प्राइवेट में बहुत सारे बच्चे सीट छोड़ते हैं, इस वजह से मिल जाती है सीटें। तो government medical college में विदिशा की अगर बात करें तो दो सीट वेकेंट थी, एक E W S government school quota, एक S T government school quota जो कि 338 पे क्लोज हुआ था। शहडोल में एक ही सीट वेकेंट थी जो कि एससी की थी। उसके बाद ग्वालियर में तीन सीट वेकेंट थी, ST government school, ST normal और अनरिजर्व। तो ये जो है ये उनके मार्क्स हैं, आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। भोपाल में दो सीट वेकेंट थी, एक ओबीसी के लिए थी, एक एसटी कैटेगरी के लिए थी। तो ये उनके मार्क्स है, 615 पर क्लोज हुआ था ओबीसी मॉपअप में और 388 एसटी मॉपअप में क्लोज हुआ था। उसके बाद आप देख सकते हैं दतिया, तो दतिया में एसटी कैटेगरी की एक ही सीट बची थी, 338 पर क्लोज हुई थी। रतलाम पर, रतलाम में बात करें तो ओबीसी कैटेगरी की एक सीट बची थी, 578 पर क्लोज हुई थी। सतना की बात करें तो दो सीट ही बची थी, ओबीसी कैटेगरी 560 पर क्लोज हुई थी और एसटी गवर्नमेंट स्कूल 338 पर क्लोज हुई थी। इंदौर की बात करें तीन सीट बची थी, एससी गवर्नमेंट स्कूल 340 पर क्लोज हुई थी, एसटी 427 पर क्लोज हुई थी और अनरिजर्व गवर्नमेंट स्कूल 490 वन पर क्लोज हुई थी। खंडवा की बात करें तो एक सीट बची थी अनरिजर्व, सॉरी दो सीट बची थी, अनरिजर्व कैटेगरी 587 पर क्लोज हुई थी। शिवपुरी की अगर हम बात करें, शिवपुरी में एक सीट थी एसटी की 350 पर क्लोज हुई थी। और रीवा की अगर हम बात करें तो एसटी कैटेगरी की एक सीट थी 351 पर क्लोज हुई थी। बाकी ये गवर्नमेंट डेंटिस्ट्री बीडीएस की सीट्स के बारे में मॉपअप राउंड में उसके कट ऑफ भी मेंशन किए हुए हैं, आप देख सकते हैं। ये पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram चैनल पर भी देख सकते हैं। ये था कॉलेज वाइज कट ऑफ। और भी अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you so much for watching this.